Hello everyone, welcome to my cooking blog. आज आप लोगों के साथ ऐसा snacks शेयर करूँगी जो कि आप आराम से बना सकते हो, बहुत इजीली बन जाता है। और सर्दियाँ आ गई हैं तो आप लोग जानते हो सर्दियों में गुड़, तिल, मखाने, अगर ये सब चीज़ें और मिल जाए खाने को तो क्या ही बात हो। और मकर संक्रांति भी आ रही है तो ये सारी चीज़ें तो बिल्कुल खानी चाहिए। और सर्दियों में बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं ये सारी चीज़ें खाने पे, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। तो आज आप लोगों के साथ कुछ ऐसा ही snacks आपके साथ शेयर करूँगी जो कि बहुत ईज़िली बन जाता है और आपको सर्दियों में गर्म रखेगा, टेस्टी भी है, हेल्दी भी है। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए और आपको साथ मैं सारी वन बाय वन सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी और सारे स्टेप्स क्लियर होंगे। अगर आप इस स्टेप को फॉलो करोगे तो आप भी इतने ही अच्छे बना पाओगे। तो जैसा देख रहे हो कि मैंने पहले मखाना भून लिया है और मखाना भूनने के बाद ये वाइट तिल है, वाइट तिल को मैं भून रही हूँ और साथ ही में मैं अभी गुड़ निकाल ली हूँ। अब मेरे को गुड़ को क्रश करना है तो <laughs> क्रश करने के लिए एक प्लेट लेती हूँ और प्लेट में और वो जो खलबट्टे का होता है ना, क्या बोलते हैं, खलबट्टे का वो जो कूटने वाला होता है, मैं उसको लूँगी और उससे अपना कूट लूँगी सारे गुड़ को। तो छोटे छोटे टुकड़ों में हो जाएगा, क्रश कर रही हूँ इसको। तो अब इसको क्रश करने के बाद अगर गलाओगे ना तो थोड़ा जल्दी गल जाता है कढ़ाई में, तो थोड़ा टाइम नहीं लगेगा। और इधर मेरा तिल भी भुन गया है, बिल्कुल क्रंची हो गया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी और मैं फिर जितना गुड़ मुझे रिक्वायर्ड है, अगर मैं इतना बना रही हूँ तो मैं तीन या चार छोटे छोटे टुकड़े लिए हैं गुड़ के। तो आप अपने स्वाद अनुसार जितना आपको मीठा चाहिए, जितना आपको हल्का मीठा चाहिए, उस हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो गुड़ को। तो मैं गुड़ अपने हिसाब से मेरे को जितना चाहिए उतना ले रही हूँ। और उसके बाद आप लोगों को दिखा रही हूँ कि इतना गुड़ है, मेरे को अभी थोड़ा कम लग रहा है तो मैं और एक टुकड़ा ले लूँगी और उसको भी अच्छे से उसको छोटे छोटे टुकड़ों में क्रश कर लूँगी अपने खलबट्टे से। <laughs> और उसके बाद मैं देसी घी ले रही हूँ। देसी घी एक चम्मच डालें, ये ऑप्शनल है, बिल्कुल आप डालो तो भी ना डालो तो भी, मैं टेस्ट के लिए डाल दी हूँ, थोड़ा बाइंडिंग और थोड़ा अच्छा लगता है टेस्ट तो मैं डाल दी हूँ। मैं पहली बार ही बना रही हूँ वैसे तो <laughs> लेकिन आ, ऐसे मुझे कुकिंग करना अच्छा लगता है तो मुझे कॉन्फिडेंस है कि मैं बना लूँगी, तो मैं पहली बार ही बना रही हूँ। तो आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो मैंने घी में अपने जो भी गुड़ क्रश किए थे उसको डाल दिया और उसको अच्छे से पिघला रही हूँ कढ़ाई में। तो अब अच्छे से पिघल जाएगा। उसके बाद मैं एक बार चेक कर रही हूँ कि एक तार का बन जाता है कि नहीं। अगर थोड़ा सा एक तार का बन गया तो आपका रेडी है। आप इसको, आप अपने तिल जो भुने हुए हो, मखाना जो भून के रखे हो, उसको आराम से इसमें डाल सकते हो। तो अभी इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं इसको आ, कर रही हूँ, थोड़ा सा पिघला रही हूँ कढ़ाई में और अच्छे से इसको चला रही हूँ। कंटिन्यूस आपको चलाना चाहिए, नहीं तो ये कढ़ाई पकड़ लेगा। और ये बिल्कुल कम है मेरा फ्लेम और मैं इसमें थोड़ा सा काला नमक डाल रही हूँ। थोड़ा टेस्ट इनहेंस हो जाता है, इसको कॉम्प्लीमेंट करता है। अगर मीठा कोई चीज़ है और उसमें थोड़ा सा सॉल्ट डाल देते हो तो थोड़ा क्रंचीपन और उसका साल्टनेस बहुत अच्छा इन्हेंस करता है आपके मीठेपन को। और थोड़ा सा सौंफ डाल रही हूँ मैं। सौंफ भी खाने में टेस्ट में अच्छा लगता है, ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है। आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो बिल्कुल स्किप कर सकते हो। ऐसे भी बनाओगे तो भी बहुत टेस्टी लगेगा। तो जैसा कि आप देख रहे हो बिल्कुल अब होने वाला है तो मैं अब इसमें बेकिंग पाउडर थोड़ा सा डाल देती हूँ। थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डालने से गुड़ थोड़ा सा कलर डाउन भी हो जाता है और थोड़ा सा उसमें फ्लफीनेस आ जाती है। तो मैं थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ इसमें और जैसे बेकिंग पाउडर डालूँगी, थोड़ा देर चलाऊँगी। ये देखिए एक तार बन गया मेरा, मैं चेक कर लिया। अब अब इसमें बेकिंग पाउडर डाल के मैं अच्छे से चला लूँगी। अब ये बिल्कुल तैयार है अब मेरा। अब मैं इसमें डाल के सारा मिक्स करूँगी। अब आपको मिक्स करते टाइम ध्यान रखना पड़ेगा कि बहुत जल्दी जल्दी मिक्स करना पड़ेगा क्योंकि अब जमने लगता है ये गुड़। तो आपको जल्दी जल्दी मिक्स करके और फिर किसी ठंडे पॉट में, थाली में निकालना पड़ेगा, नहीं तो कढ़ाई में। और ज़्यादा देर तक आप ऐसे चलाते रहोगे कढ़ाई में तो सॉगिनेस आ जाएगी आपके मखाने में। तो जल्दी से उसको मिक्स करके आप अपने प्लेट्स में निकाल सकते हो। तो जैसा भी देख रहे हो, मैं कढ़ाई में से निकाल के प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है और अपने फ्लेम को भी बंद कर दिया है। अब अब इसको क्या है, थोड़ा सा आपको फैलाना पड़ेगा और थोड़ा थोड़ा इसको ठंडा करना पड़ेगा। ठंडा करने के बाद एक एक करके जैसे देखो मैं कैसे उसको छुड़ा रही हूँ ताकि वो चिपका ना रह जाए। ठंडा होने के बाद वो चिपक जाता है, इसलिए अब मैंने छुड़ा लिया है और कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है जैसा आप देख पा रहे हो, इतना सही है। और मैं इसको अब अब मैं टाइट कंटेनर में पैक कर रही हूँ और बहुत अच्छा है, आप भी अपने घर में ट्राई कर सकते हो, बना सकते हो। और ये डेली कुछ भी अगर आपको मन कर रहा है थोड़ा सा पानी पीने का तो आप एक, दो, तीन, चार जो भी जितने भी मखाने आप ले सकते हो। यार ये हेल्दी है तो आप खाना चाहो तो एक मुट्ठी खा सकते हो, एक हैंडफुल तो सही है, आप अपने घर में बना के टाइट करके रख सकते हो, आराम से चलेगा एक महीने तक। Thank you.